एक बार एक नौजवान लड़के ने सुकराथ से पूछा कि सफलता का रहश क्या है शुकराथ ने उस लड़के से कहा कि तुम कल मुझे नदी के किनारे मिलो और वो मिले फिर सुकराथ ने नौजवान से उनके साथ नदी की तरफ बढ़ने को कहा और जब आगे बढ़ते पहुचिया तब ही अचानक सुकराथ ने उस लड़के का सर पकड़ के पानी में डुबो दिया लड़का बाहर निकलने के लिए संघर्स करने लगा लेकिन सुकराथ ताकतवर था और दिल से बहुत मजबूत था और उसे तब तक डुबो रखे जब तक कि वो बिलकुल नी निकाल दिया और बाहर निकालते ही वह चीज उस लड़के ने सबसे पहले की थी जो हाफते हाफते तेजी से सांस लेना सुकराथ ने पूछा जब तुम वहां थे पानी के अंदर तुम सबसे जादा क्या चाहते थे लड़के ने उत्तर दिया सांस लेना सुकराथ ने कहा यही सफलता का रहश्य है, जब तुम सफलता को इतनी ही बुरी तरह से चाहोगे, जितना कि तुम्हें सांस लेना चाहते थे, वो तुम्हें जरूर मिल जाएगी, इस के लामा और कोई रहश्य नहीं है, दोस्तों, जब आप सिर्फ और सिर्फ एक चीज चाहते है, that is unidirectional, त more often than not, वो चीज आपको मिल जाती है, जैसे चोटे बच्चे को देख लीजे, वो ना past में जीते हैं और ना future में, वे हमीसा present में जीते हैं, और जब उन्हें खेलने के लिए कोई खिलोना चाहिए, या खाने के लिए कोई तौफी चाहिए, तो उनका पूरा ध्यान, उनकी प फलता पाने के लिए फोकस बहुत जरूरी है